हेलो बच्चों, मैं हूँ सविता जैन। मैं आप लोगों को पढ़ाने वाली हूँ हिंदी और संस्कृत। तो आइए आपका, आप सबका कक्षा नौवीं में स्वागत है, ठीक है। तो आज हम प्रारंभ करने वाले हैं संस्कृत। संस्कृत में प्रथमा पाठा पढ़ेंगे। प्रथमा पाठा प्रारंभ करने से पहले हम वंदना पढ़ेंगे, ठीक है। तो आइए प्रारंभ करते हैं वंदना। ये हमारा वंदना है, ठीक, सरस्वती माता की वंदना है। तो इस सरस्वती माता की वंदना को हम प्रारंभ करते हैं। आइए। या कुंदेन दुतुषारहार धवला, या शुभ्रवस्त्रावृता, या वीणावरदण्डमण्डितकरा, या श्वेतपद्मासना, या ब्रह्माच्युतशङ्करप्रभृतिर्भिः दैवैः सदा वंदिता, सा मां पातु सरस्वती भगवती निःशेषजाड्यापहा। ठीक है, तो इसका अर्थ देखते हैं। यहाँ पर इसका अर्थ देखते हैं हम। जो कुंद के फूल चंद्रमा, बर्फ और हार के समान श्वेत हैं, जो शुभ्र वस्त्र पहनती हैं, जिनके हाथ उत्तम वीणा से सुशोभित है, जो श्वेत कमल से कमल के आसन पर बैठती हैं, ब्रह्मा, विष्णु, महेश आदि देव जिनकी सदा स्तुति करते हैं और सब प्रकार की जड़ता हर लेती है, वे भगवती सरस्वती मेरी रक्षा करें। शारदा शारदाम्बोज वंदना वंदनाम्बुजे सर्वदा सर्वदास्माकं सानिध्यं सानिध्यं क्रियात। शरत काल में उत्पन्न कमल के समान मुख वाली और सब मनोरथ को देने वाली शारदा सब संपत्तियों में साथ मेरे मुख में सदा निवास करें। ठीक है। सरस्वती महाभागे विद्ये कमल लोचने विद्यारूपे विशालाक्षी विद्यां देहि नमस्तुते। हे महाभाग्यवती ज्ञान स्वरूपा कमल के समान विशाल नेत्र वाली ज्ञानदात्री सरस्वती, मुझको विद्या दो, मैं तुमको प्रणाम करती हूँ। बोलो सरस्वती माता की जय। ये हमारा सरस्वती वंदना। आप इसको वंदना को बहुत अच्छे से याद कर लेंगे, ठीक है। ओके बेटा।
आइए अब हम प्रारंभ करते हैं प्रथमा पाठः संभाषणम। ठीक है, यह एक संभाषण पाठ है जिसमें दो संवाद हैं। पहले संवाद में पीलाराम एक शिक्षक की भूमिका में है। इस पाठ में गोपाल, उमेश तथा प्यासी छात्र छात्रा की भूमिका में हैं। दूसरे संवाद में फ्लोरा और विद्या दो सहेलियां हैं। तो ये संभाषण जो है, इस संवाद को हम आइए देखते हैं कि शिक्षक और छात्र के बीच कैसी बातचीत हो रही है। ठीक है, तो पीलारामः भो छात्रा अद्य किं पठितुम् इच्छा अस्ति? हे छात्र, आज क्या पढ़ने की इच्छा है? छात्रा समवेतः श्रीमन् अद्य वयं विवेकानंद विषये ज्ञातुम् इच्छामः। श्रीमान, आज हम सब विवेकानंद के विषय में जानना चाहते हैं। ठीक है। पीलाराम उत्तमं वयं विवेकानन्दस्य बाल्यकाल विषये ज्ञास्यामः। ठीक, बहुत अच्छा, हम विवेकानंद के बाल्यकाल के विषय में आपको बताते हैं। ठीक है। गोपालः विवेकानन्दः बाल्यकाले कीदृशः आसीत्, सः किं किं करोति स्म? विवेकानंद बाल्यकाल में कैसे थे, वह किम किम करोति स्म, वह क्या क्या करते थे? पीलारामः विवेकानंदः बाल्यकाले साहसी आसीत्। विवेकानंद जो थे बाल्यकाल में साहसी थे। तस्मै क्रीड़ा अतीव रोचते स्म, और उसको खेलना बहुत अच्छा लगता था। गोपालः सः कथम प्रसिद्धं जाता, वह कैसे प्रसिद्ध हुआ? पीलारामः सः जिज्ञासु आसीत्। वे कैसे थे? जिज्ञासु थे। कैसे थे? जिज्ञासु थे। धर्म विषये तस्य जिज्ञासा कालक्रमेण बलवती जाता। धर्म के विषय में जानने की उसकी जिज्ञासा जो थी, इच्छा थी, वह उसे और भी बलवान बना दिया। ठीक है। भाषाध्ययन तस्य ज्ञान वृद्धिम अकरोत्। भाषा का अध्ययन उसे ज्ञान, उसके ज्ञान में वृद्धि किया। सः महान वक्ता रूपेणापि ख्यातिं प्राप्तवान। वह एक महान वक्ता के रूप में ख्याति प्राप्त किए। प्यासी श्रीमन मम माता वदति स्म यत् बाल्यकाले विवेकानन्दस्य नाम नरेन्द्रः आसीत्। किमिदं सत्यम? श्रीमान, मेरी माता कहती हैं कि बाल्यकाल में, बचपन में विवेकानंद का नाम नरेंद्र था। किमिदं सत्यम, क्या यह सत्य है? पीलाराम आम सत्यम, हाँ सत्य है। कालांतरे सः विवेकानंद नाम्ना विश्वविख्यातः अभवत्। कुछ समय पश्चात उसका नाम विवेकानंद विश्व में प्रख्यात हुआ। उमेशा तस्य विषये अन्य को अपि विशेषः, और उनके विषय में क्या विशेष है? ठीक है, यानी उनकी और क्या विशेषताएं हैं? पीला रामः तस्य विचारः उत्तम आसीत्। उनके विचार कैसे थे? उत्तम थे। यत् मानव सेवा एव ईश्वर सेवा अस्ति। वे मानव सेवा को ही क्या समझते थे? ईश्वर सेवा समझते थे। तस्य प्रभावेण जना, उनके प्रभाव से संगठिता भवन्ति स्म। उनके प्रभाव से लोग संगठित होते थे। सह देशे विदेशे च भारतीय संस्कृति उपदिशति स्म। वह देश विदेश में भारतीय संस्कृति की शिक्षा देते थे। प्यासी महोदय, रायपुर नगरस्य विमानपत्तनं कथम विवेकानंद नाम्ना प्रख्यातम। महोदय, रायपुर नगर का विमानपत्तन यानी हवाई अड्डा जो है वह कैसे विवेकानंद के नाम से प्रख्यात हुआ? पीला रामः किशोरावस्थायां विवेकानन्दः रायपुर नगरे कालं व्यतीतवान्। किशोर अवस्था में विवेकानंद जी जो थे वह रायपुर नगर में कुछ समय व्यतीत किए। श्रूयते यत् सः शकटेन नागपुरतः रायपुरम आगच्छत्। सुना जाता है कि वह बैलगाड़ी से नागपुर से रायपुर आए थे। अत्र सः संगीत शिक्षाम् अगृह्णात्, और यहाँ आकर वे संगीत की शिक्षा ग्रहण किए। तस्य स्मरणार्थमेव विमानपत्तनस्य नाम विवेकानंद इति दत्तम। जिसके स्मरण में, याद में विमानपत्तन यानी हवाई अड्डे का नाम विवेकानंद रखा गया। ठीक है, आ रहा है बेटा समझ में? बहुत ध्यान से सुनेंगे आप, बहुत अच्छे से पढ़ेंगे। उमेशा श्रीमन पाककलायां च विवेकानन्दस्य रुचि आसीत्। क्या पाककला में भी विवेकानंद की रुचि थी? इदमपि तथ्यम, क्या यह सत्य है? पीला राम आम, यानी हाँ यह सत्य है। दूसरा पार्ट है फ्लोरा। विद्यावती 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 आम हाँ। फ्लोरा अत्र आगच्छतु, भवती किं करोति? यहाँ आओ, तुम क्या कर रही हो? विद्यावती इदानीम अहं स्नानं करोमि, मैं अभी स्नान कर रही हूँ। फ्लोरा भवती शीघ्रं स्नात्वा आगच्छतु, जल्दी स्नान करके आओ, जल्दी स्नान करके।
विद्यावती, किमर्थं शीघ्रम? क्यों जल्दी? फ्लोरा, गृहे शाकं नास्ति, घर में सब्जी नहीं है। भवती आपणं गत्वा शाकम् आनयतु। तुम बाजार जाओ और सब्जी लेकर आओ। विद्यावती, फ्लोरे अहम वस्त्र धृत्वा गच्छामि। ठीक है, मैं वस्त्र धारण करके आ रही हूँ। फ्लोरा, शीघ्रं द्विचक्रिकया गच्छतु। शीघ्र साइकिल से जाओ। द्विचक्रिका मीन साइकिल, ठीक है, साइकिल से जाओ। विद्यावती, द्विचक्रिका सम्यक नास्ति। द्विचक्रिका यानी साइकिल, सम्यक यानी ठीक, मेरी साइकिल ठीक नहीं है। फ्लोरा, किम घटितम, क्या हुआ? विद्यावती, इयं भग्ना जाता, भगना में टूटा हुआ, वह टूट गया है। अहम धायित्वं गच्छामि, मैं दौड़कर चले जाती हूँ। फ्लोरा, धायित्वं मा गच्छतु, दौड़कर मत जाओ। आपणे यातायातं सघनं भवति, बाजार में या बाजार के यातायात मतलब सघन यानी भीड़ भाड़ होता है, बाजार में भीड़ भाड़ रहता है। त्वया सतर्कता अपेक्षिता शृणोतु, तुम बहुत ही सावधानी पूर्वक जाओ। स्वर्णस्य मूल्यम अपि ज्ञातव्यम, और स्वर्णस्य मीन्स जिमीकंद, जिमीकंद का मूल्य पता करके आना। विद्यावती, अस्तु यावत् अहम आगच्छामि तावत् भवतु कक्षं प्रक्षालयितुम। ठीक है, मैं जा रही हूँ, मैं मेरे आने तक, तावत जब तक मैं आती हूँ तब तक आप भवती कक्षम प्रक्षालयतु, आप कक्षा साफ करके रखना यानी कमरा साफ करके रखना। फ्लोरा, आम, हाँ, अहम कक्षा सज्जाम करोमि। ठीक है, मैं कक्ष सजाकर रखूँ, कक्ष सजाकर रखूँगी। ठीक है, आम अहम कक्षा सज्जाम करो, मैं कक्ष सजाकर रखूँगी। ओके, ठीक है बेटा, समझ आया आप लोगों को? यह पाठ जो है संभाषणम है, यह पाठ आप लोगों को समझ आया? ये पाठ आप लोगों को समझ आया बेटा? अभी संभाषण मीनी संवाद चल रहा था छात्र और शिक्षक के बीच में और दो सहेलियों के बीच में जो बातचीत हो रही थी, क्या आप लोगों को समझ आया? मुझे उम्मीद है आप लोगों को समझ आ गया होगा, और जो समझ ना आया होगा तो आप फिर से पूछ सकते हैं और इसको बहुत ध्यान से अपनी आप नोटबुक में इसका प्रश्न उत्तर और कठिन शब्द आप नोट करेंगे। मैं अब इन पाठ के कठिन शब्द बताती हूँ आपको, आप इसको अपनी कॉपी में नोट कर लेंगे और जो इम्पोर्टेंट प्रश्न है, महत्वपूर्ण प्रश्न है, उसके बारे में बतला रही हूँ आपको और बाकी एक्सरसाइज के बारे में बतलाऊंगी, आप उसको आप अपनी कॉपी में नोट कर लेंगे। ठीक है, यहाँ पर देखते हैं शब्दार्थ। मैंने पहले पाठ के पहले शब्दार्थ इसलिए नहीं बतलाया क्योंकि ऑलरेडी हमारे बुक में है और जो बुक पाठ में जो कठिन शब्द थे उनका अर्थ मैंने इसलिए पढ़ाते पढ़ाते उसका अर्थ बतलाया ताकि वो आप समझ सकें। और इसके बाद जो कठिन वर्ड है आप इसको बुक में है, इसको बहुत अच्छी तरह से पढ़ लेंगे। जैसे यहाँ पर दिया हुआ है ख्याति मीन्स प्रसिद्धि, संगठिता मीन्स संगठित, व्यतीतवान मीन्स बिताया, सकटेन मीन्स होता है बैलगाड़ी से, आपणम मीन्स होता है मंडी या दुकान, भगना मीन्स होता है टूटी हुई, ठीक है, यावत मीन्स जब तक, कलांतरे मीन्स क्या होता है बाद में, विमानपत्तनस्य मीन्स हवाई अड्डे का, श्रूयते मीन्स क्या होता है सुना जाता है, दत्तम मीन्स क्या होता है दिया गया, द्विचक्रिकया साइकिल से, स्वर्णस्य जिमीकंद को कहते हैं, ठीक है, तावत मीन्स जब तक। ओके बेटा, आप लोगों को ये वर्ड मीनिंग आप कॉपी में नोट कर लेंगे और उसके बाद इसका अर्थ बनाने का प्रयास करेंगे इस पाठ का, और जो समझ में आए फिर से आप मुझसे पूछ सकते हैं। और उसके बाद हम पढ़ेंगे, इसका देखते हैं अभ्यास। इस अभ्यास को आप अपनी कॉपी में नोट कर लेंगे। ये जो खाली स्थान है इसको फिल करते हुए आप और संधि विच्छेद को अपनी कॉपी में लिखेंगे और जो नहीं बनेगा आप मुझसे पूछ सकते हैं। इसकी आप मैं नोट्स आपको बुक में भरा दूंगी, ठीक है। ओके, इसे आप कर लेंगे, ठीक है। थर्ड वाला कर लेंगे, फोर्थ कर लेंगे। और यहाँ पर दिया हुआ है स स्वपाठ्य नाम संस्कृति लिखत, अपनी सहपाठियों के नाम संस्कृति में लिखिए, दो चार दोस्तों के नाम। और तव क्षेत्रे गृहे वा कानी सीधे तव क्षेत्रे गृहे वा कानी कानी सकानी उपलब्धानी, अपने अपने घर के आसपास में या घर में क्या क्या सब्जियां पाई जाती हैं उनके कुछ नाम बताएंगे आप। और द्विचक्रिका विषय मातृभाषा पंच वाक्यानि लिखत, और द्विचक्रिका के विषय में मातृभाषा में पांच वाक्य भी लिखेंगे। इस तरह से हमारा पाठ कंप्लीट होता है। आप पूरी अपनी कॉपी में राइट डाउन कर लेंगे। इसके पश्चात नोट्स बनाने के बाद आप कॉपी मुझे चेक कराएंगे, ठीक है। इसके बाद मैं आपको पढ़ाऊंगी द्वितीय पाठ, ठीक है। ओके बेटा।